इस वीडियो में आप सीखेंगे कि सर्वांगसमता यानी कॉन्ग्रुएंसी और समरूपता यानी सिमिलैरिटी में अंतर क्या है। तो अगर आपके सामने दो आकृतियाँ दी जाती हैं और आपसे पूछा जाता है कि बताओ ये आकृतियाँ क्या आपस में सर्वांगसम हैं या समरूप हैं, बताइए, तो इस वीडियो में आपको यही सब सीखने को मिलेगा। तो शुरू करते हैं। देखो my dear, यहाँ पर दोनों चीज़ें मैंने लिखी दोनों अलग अलग कॉलम में। यह है सर्वांगसमता और ये समरूपता। सबसे पहले बात करते हैं सर्वांगसमता की। नाम से ही जैसे पता चल रहा है, सर्वांगसमता यानी सर्व अंग समान, यानी एक जैसे ही सभी अंग होते हैं। यानी अगर दो आकृतियां हमारे पास हैं और उनका शेप, शेप और साइज़ यानी जो उनका रूप है और उनका आकार अगर एक जैसा होता है तो उनको हम कहेंगे कि ये सर्वांगसम है। बात समझ आ गई? मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। एक चतुर्भुज यहाँ पर मैं बनाता हूँ। आप अपने सामने एक चतुर्भुज देख सकते हैं और अगर मैंने इस चतुर्भुज को कॉपी पेस्ट किया इसके बगल में, तो मेरे पास इस तरह से आकृतियाँ मिल जाएंगी। ठीक है, आप नोटिस करेंगे कि ये जो दोनों आकृतियाँ हैं इनकी लंबाई चौड़ाई हर एक तरफ से बिल्कुल एक जैसा है ये। तो मैं ये कहूँगा कि ये दोनों आपस में सर्वांगसम है क्योंकि हर एक अंग एक समान है। यानी अगर आप एक दूसरे के ऊपर लेके आएंगे इसको, जैसे इसको मैं इसके ऊपर लेके आता हूँ, तो आप नोटिस करेंगे कि बिल्कुल ओवरलैप कर जाएगा ये, पता ही नहीं चलेगा कि यहाँ पे दो है। ठीक है ना, इनको फिर मैं अलग कर देता हूँ ये। तो ये दोनों जो आकृतियाँ हैं आपस में, ये क्या है, ये ये सर्वांगसम है। क्लियर हो गई बात, समझ समझ आ गई? अच्छा, अब बात करते हैं समरूपता की। तो यहाँ पर भी मैं पहले तो दो फिगर यहाँ पे बना देता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर समरूपता, इसमें भी मैंने दो फिगर बना दिए हैं, एक ये है और एक ये है। ओके, अब आप एक चीज़ को ठीक से समझिए। यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि सर जैसे यहाँ पर बने हैं ये, वैसे ही बिल्कुल ये बने हैं, तो ये भी सर्वांगसम है। बिल्कुल ये सर्वांगसम है, अभी भी ये सर्वांगसम है। क्यों? क्योंकि जो इनके रूप और आकार एक जैसे हैं। ठीक है ना, लेकिन ये साथ में समरूप भी हैं। तो जब हम समरूपता की बात करते हैं तो उसमें केवल हम उनका रूप देखते हैं, हम उनका आकार नहीं देखते हैं। उनका आकार एक जैसा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। यानी अगर मैं यहाँ पर, अगर मैं इसको जूम कर देता हूँ ये यहाँ पे जूम कर दिया मैंने, तो ये अभी भी क्या है, ये समरूप हैं। तो जब हम समरूपता की बात करते हैं तो इनका रूप एक समान होता है, लेकिन जो इनका आकार है वो एक जैसा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। लेकिन जब हम सम-, सर्वांग समता की बात करते हैं तो दोनों चीज़ें एक जैसी होनी चाहिए, रूप भी एक जैसा होना चाहिए और आकार भी एक जैसा होना चाहिए। बात समझ आ गई? तो यहाँ पर हम इस नतीजे पर पहुँच सकते हैं कि देखो यहाँ पर मैंने इनका रूप अलग-अलग कर दिया है, लेकिन अगर इनका रूप अलग-अलग नहीं होता, एक जैसा होता, तो भी मैं, हम इसको क्या कह सकते थे, ये इनका अगर हम रूप एक जैसा बना दें तो भी हम ये कह सकते हैं कि ये समरूप हैं, ठीक है ना। आ, इनका आकार हमने एक जैसा बना दिया है तो इनका साइज़ जो है ये अब एक जैसा है, लेकिन तो भी ये समरूप हैं। और अगर इनका साइज़ मैं अलग-अलग कर दूं तो भी ये क्या होगा, समरूप होगा। तो हम इस नतीजे पर पहुंच सकते हैं कि जितने भी सर्वांगसम, जितने भी सर्वांगसम आकृतियां होती हैं वो समरूप भी होंगे। तो यानी ये समरूप भी हैं, समरूप भी हैं, लेकिन सभी समरूप सर्वांगसम नहीं होंगे। ये सर्वांगसम नहीं है लेकिन ये समरूप हैं, ठीक है, क्योंकि सर्वांगसम होने के लिए उनके आकार को भी एक जैसा होना पड़ता है। आपको बात समझ आ गई? तो I hope आपको ये टॉपिक क्लियर हुआ होगा और अब आप दो आकृतियों को देख के आराम से बता सकते हैं। जैसे मैं आपके सामने एक एग्जांपल देता हूँ, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक ये है त्रिभुज, ठीक है, ये समबाहु त्रिभुज है। तो इस समबाहु त्रिभुज के बगल में एक दूसरा समबाहु त्रिभुज अगर मैंने बना दिया तो हम क्या कहेंगे, एक मिनट, इसके बगल में ये समबाहु त्रिभुज है। तो अब आप बताओ कि ये दोनों आकृतियां जो हैं आपस में, क्या ये सर्वांगसम है? नो, ये सर्वांगसम नहीं है। क्या ये समरूप हैं? बिल्कुल ये समरूप हैं, ठीक है ना, क्योंकि ये समझो कि इसी को एक को ही जूम करके हमने दूसरा बनाया है, ठीक है ना। तो इनका रूप एक जैसा है, आकार अलग-अलग है, तो इसलिए ये समरूप हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये समझ आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care.